एक बार फिर से मेरे Niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं बिहार के नियोजित शिक्षकों के लिए खबर। नियोजित शिक्षकों को एक और लाभ मिलेगा। क्या है लाभ आपको बता दे रहे हैं। नियोजित शिक्षकों को मिलेगा वित्तीय संरक्षण का लाभ। माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में योगदान करने वाले नवनियुक्त शिक्षकों को मिलेगा चालीस हज़ार रुपया प्रति माह। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मेरे Niyojit teacher news 2.0 को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन अवश्य दबा दे, नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि शिक्षा विभाग से संबंधित कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। नियोजित शिक्षकों को वित्तीय संरक्षण का लाभ मिलेगा। नियोजित नियोजित शिक्षकों के दूसरे नियोजन में योगदान करने पर वित्तीय संरक्षण का लाभ मिलने के विषय में सूचना के अधिकार के तहत शिक्षा विभाग से पूछे गए प्रश्न में जवाब में शिक्षा विभाग ने कहा है कि नियोजित शिक्षकों के संशोधित नियमावली 2020 के अनुसार नियोजित शिक्षकों को वित्तीय संरक्षण का लाभ दिया जाएगा। वित्तीय संरक्षण का लाभ ऐसे नियोजित शिक्षकों को मिलेगा जो प्रारंभिक विद्यालयों में वर्तमान में नियोजित शिक्षक के पद पर पदस्थापित हैं और वो शिक्षक दूसरे नियोजन इकाई यानी माध्यमिक या उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में एस टी टी उत्तीर्ण कर नियुक्त नियुक्ति प्राप्त करते हैं। ऐसे नियोजित शिक्षकों को संशोधित नियमावली 2020 के अनुसार वित्तीय संरक्षण का लाभ दिया जाएगा। वित्तीय संरक्षण का अर्थ होता है जिस मूल विद्यालय पर नियोजित शिक्षक प्रारंभिक विद्यालय में पदस्थापित है वही मूल विद्यालय के साथ माध्यमिक या उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में योगदान करने पर नवनियुक्त शिक्षकों को वही मूल वेतन को आधार मानकर वेतन का भुगतान किया जाएगा। इससे प्रारंभिक से माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में योगदान करने वाले नवनियुक्त शिक्षकों के वेतन में कमी नहीं होगी। इसका फायदा यह होगा कि अधिक संख्या में शिक्षक माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में योगदान करेंगे। वित्तीय संरक्षण का लाभ का मतलब होता है वित्तीय संरक्षण का लाभ मिलने से नियोजित शिक्षकों को वेतन घटने की बजाय बढ़ जाएगा। माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में योगदान करने वाले नवनियुक्त शिक्षकों को चालीस हज़ार रुपये वेतन का भुगतान किया जाएगा। चालीस हज़ार रुपये वेतन ऐसे नियोजित शिक्षकों को मिलेगा जो पहले से प्रारंभिक स्कूलों में नियुक्त थे और एस टी टी उत्तीर्ण कर सातवें चरण में शिक्षक बहाली 2022 में माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में योगदान करेंगे। तो एक बड़ी अपडेट है नवनियुक्त शिक्षकों के लिए। अच्छा और सुनहरा मौका है कि पहले से अगर जो बहाल है और उनका जो वेतन मिल रहा है तो नवनियुक्त यानी हाई स्कूल और प्लस टू में योगदान करने के बाद वहां से उनका वेतन प्लस हो जाएगा। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।